ने कमाल की बात कही है दोस्तों, क्यों रुक जाते हो चार दिन की मेहनत के बाद, अरे वक्त लगता है बीज को फसल बनने में। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है धर्मेंद्र वर्मा और आप देख रहे हैं Verma Technical Learning. आज का हमारा टॉपिक है दोस्तों करंट अफेयर। करंट अफेयर की वीडियो में आज मैं 10 क्वेश्चन कवर करने वाला हूं जो कि आपको डायरेक्ट एग्जाम हॉल में देखने को मिलेंगे। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं। पहला हमारा क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ राज्य स्तरीय मानस मंडली प्रतियोगिता कब तक चलेगा? 17 मार्च, 25 मार्च, 1 अप्रैल या फिर 10 अप्रैल। करेक्ट हमारा आंसर आ जाएगा दोस्तों 10 अप्रैल, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर आएगा। राज्य सरकार ने सांस्कृतिक एवं पुरस्कृत विभाग एवं राज्य स्तरीय मानस मंडली प्रतियोगिता का आयोजन किया जा रहा है। मानस मंडली प्रतियोगिता 10 मार्च से प्रारंभ हुई। यह प्रतियोगिता 10 अप्रैल तक चलेगी। राज्य स्तरीय मानस मंडली प्रतियोगिता के प्रथम चरण में ग्राम पंचायत स्तर पर प्रतियोगिता का आयोजन किया जा रहा है। दूसरे चरण में ब्लॉक स्तरीय, तीसरे स्थान पर जिला स्तरीय और चतुर्थ स्थान पर राज्य स्तरीय पर मानस मंडली प्रतियोगिता का आयोजन होगा। मानस मंडली प्रतियोगिता ब्लॉक स्तर विजेता को प्रथम पुरस्कार दस हजार, जिला स्तर के विजेता को पाँच हजार, राज्य स्तरीय प्रतियोगिता के विजेता को पाँच हजार, राज्य स्तरीय प्रतियोगिता के विजेताओं को प्रथम पुरस्कार पाँच लाख रुपये, द्वितीय को तीन लाख रुपये और चतुर्थ तृतीय पुरस्कार दो लाख रुपये प्रदान किए जाएंगे। सेकंड हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, राज्य में संस्कृति विभाग द्वारा आकार 2022 का आयोजन किया जा रहा है, यह कब तक चलेगा? 21 मार्च तक, 25 मार्च तक, 1 अप्रैल, 10 अप्रैल। करेक्ट हमारा आंसर आ जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा 21 मार्च। राज्य शासन द्वारा पारंपरिक शिव व विविध कलाओं के संरक्षण पश्चात प्रसार, प्रचार प्रसार, जागरूकता तथा रुचि जागृत करने के लिए आर्यभट्ट शोषण संसाधन संस्थान के सहयोग से संस्कृति विभाग द्वारा आकार 2022 का आयोजन किया जा रहा है। युवाओं के पारंपरिक विकल्प कला शिल्प कलाओं का प्रशिक्षण 13 मार्च से दिया जा रहा है जो कि 21 मार्च तक चलेगा। यह शिविर महंत घासीदास स्मारक परिसर संग्रहालय रायपुर में संचालित की रही है।
अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, जो कि इम्पोर्टेंट हमारा है। एशिया का सबसे बड़ा और छत्तीसगढ़ का पहला समुद्री फाल्सिक पार्क कहाँ बनेगा? ऑप्शन ए है धमतरी, ऑप्शन बी है मेन पार्ट, ऑप्शन सी है मनेन्द्रगढ़ और ऑप्शन डी है कोरिया। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, मनेन्द्रगढ़। एशिया का सबसे बड़ा फॉलिस पार्क मनेन्द्रगढ़ में बनेगा। 25 करोड़ साल पुराने समुद्र फाल्सिक के समृद्ध संग्रह की खोज के बाद उसे संरक्षित किया जा सके, इसलिए पार्क का निर्माण वन विभाग के अधिकारियों द्वारा किया जा रहा है। 21 मार्च को विश्व वानिकी दिवस के अवसर पर सीएम भूपेश बघेल पार्क की नींव रखेंगे। पार्क का निर्माण सहदेव नदी स्थित टाउनशिप के बाहरी क्षेत्र आमासेरवा में किया जा रहा है। अधिकारियों के अनुसार समुद्री फाल्स आमाखेरवा में होने की जानकारी वर्ष 2012 से मिली थी। अगला क्वेश्चन हमारा है दोस्तों, छत्तीसगढ़ में छत्तीसगढ़ मनरेगा में महिलाओं की लगातार बढ़ रही भागीदारी में महिला मेटों की भूमिका को रेखांकित कर हर जिले में कितने कितने महिला का सम्मान किया गया? ऑप्शन ए है पाँच पाँच, ऑप्शन बी है छः छः, ऑप्शन सी है सात सात और ऑप्शन डी है आठ आठ। तो सही आंसर हमारा क्या आ जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा पाँच पाँच। राज्य मनरेगा कार्य कार्यालय द्वारा मनरेगा महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम के अंतर्गत प्रदेश भर में कार्य कर रही है। 140 महिला मेटों को सम्मानित किया गया। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस को आइकॉनिक वित्त के रूप में मनाते हुए मनरेगा में महिलाओं की लगातार बढ़ रही भागीदारी में महिला में तो की भूमिका को रेखांकित कर हर जिले में पाँच पाँच महिला मेटों का सम्मान किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, मुख्यमंत्री भूपेश बघेल की मासिक रेडियो वार्ता लोकवाणी की सत्ताईसवीं कड़ी का प्रसारण कब होगा? 12 मार्च 2022, 12 अप्रैल 2022, 13 मार्च 2022 या फिर 13 अप्रैल 2022। करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, 13 मार्च 2022। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल लोकवाणी में इस बार छत्तीसगढ़ सरकार नारी शक्ति के सरोकार विषय पर प्रदेशवासियों से बातचीत करेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है दोस्तों, आईसीसी ने बेस्ट ऑलराउंडर की तीजा रैंकिंग, ताज़ा रैंकिंग जारी की है। भारत से कौन टेस्ट क्रिकेट में दुनिया के नंबर वन ऑलराउंडर बने? विराट कोहली, रविंद्र जडेजा, सुरेश रैना या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर सभी लोग जानते हैं दोस्तों, Ravindra Jadeja. ICC test allrounder की ताज़ा रैंकिंग जारी की है, जिसमें भारत के रविंद्र जडेजा 406 रैंकिंग पॉइंटर के साथ दो स्थान चढ़कर शीर्ष पायदान पर पहुंच गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, राज्य सरकार की महत्वाकांक्षा योजना राजीव गांधी ग्रामीण कृषि भूमिहीन मजदूर न्याय योजना में बदलाव किया गया है। अब वर्ष सहायता राशि 6000 से बढ़कर कितने रुपए की घोषणा की है? 6500, 7000, 8000, 9000। करेक्ट हमारा आंसर आ जाएगा दोस्तों 7000। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने बतौर वित्त मंत्री 2022-23 के लिए बजट पेश किया कर दिया है। इस बार बजट में हुई बड़ी घोषणाएं हुई है। आपको बता दें कि कांग्रेस के पूर्व राष्ट्रपति राहुल गांधी के आग्रह पर सीएम भूपेश ने सहायता राशि एक, एक हजार बढ़ाने का बजट में प्रावधान किया है। इसके अलावा इस योजना में अब बैगा, गुनिया, माझी आदि आदिवासियों के देवस्थल के हाट पर्या एवं बाजा महोरिया के राज्य स्तर को राजीव गांधी भूमिहीन कृषि मजदूर न्याय योजना के अनुरूप शामिल करने का घोषणा भी किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, सीएम भूपेश बघेल ने इस बार कितने करोड़ का बजट पेश किया है? दो करोड़ का, तीन करोड़ का, चार हजार करोड़ का या फिर पाँच हजार करोड़ का? तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा दोस्तों? पाँच हजार करोड़। बजट में शिक्षा, स्वास्थ्य कर्मचारियों के लिए प्रावधान किया गया है पाँच हजार करोड़। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, सीएम भूपेश बघेल ने तय समय के अनुसार बारह तीस साढ़े बारह बजे बजट भाषण किस श्लोक के साथ शुरू किया? रामवेद के श्लोक, सत्यमेव जयते, ऋग्वेद के श्लोक या फिर इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, यजुर्वेद के श्लोक। व्यापम और छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित की जाने वाली परीक्षा में राज्य के स्थानीय प्रतियोगिता का परीक्षा शुल्क माफ की जाएगी। शासकीय अधिवक्ताओं के महोदय में वृद्धि की घोषणा की गई है। साथ ही छत्तीसगढ़ में पुरानी पेंशन योजना लागू की गई है।
एक जनवरी 2004 एवं इसके बाद नियुक्त कर्मचारियों के लिए नए पेंशन योजना के स्थान पर पुरानी पेंशन योजना लागू की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, सीएम भूपेश बघेल ने राज्य में हिंदी माध्यम के कितने स्वामी आत्मानंद स्कूल प्रारंभ करने की घोषणा की है? उनतीस, इकतीस, बत्तीस या फिर चालीस। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, बत्तीस आ जाएगा। इसके अलावा मेडिकल कॉलेज रायपुर में स्नातक छात्र छात्राओं के हॉस्पिटल निर्माण और कर्मचारियों के आवास निर्माण के लिए दस पंद्रह करोड़ का प्रावधान किया गया है। शिक्षा और स्वास्थ्य के लिए महत्वपूर्ण घोषणाएं हुई है। इसके अलावा खैरागढ़ में पचास फीसदी सिविल अस्पताल के भवन निर्माण के लिए बजट में प्रावधान किया गया है। अंबिकापुर और कांकेर मेडिकल में उपकरण खरीदी के लिए तैंतीस करोड़ का प्रावधान। इसके अलावा रायपुर मेडिकल कॉलेज में कार्डियोवैस्कुलर और थोरेसिक सर्जरी विभाग में 150 पद की नौकरी देने का भी प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। शहरी क्षेत्र में मकान बनाने वालों बड़ी राहत दी गई है। सीएम भूपेश बघेल की घोषणा के अनुसार नगरीय निकायों की संपत्ति के ऑफसेट मूल्य को कलेक्टर गाइडलाइन में निर्धारित दर में कितने प्रतिशत कम करने की घोषणा की है? पच्चीस प्रतिशत, अट्ठाईस प्रतिशत, तीस प्रतिशत या फिर पचास प्रतिशत। करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, तीस प्रतिशत। आम और मोर जमीन मोर मकान एवं मोर मकान मोर चिन्हारी योजना के लिए 450 करोड़ का प्रावधान बजट में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। राज्य का सकल घरेलू उत्पाद चार लाख इकसठ करोड़ होना अनुमानित पिछले वर्ष की तुलना में कितने फीसदी अधिक है? बारह फीसदी, तेरह फीसदी, तेरह दशमलव साठ फीसदी या फिर चौदह दशमलव पैंसठ फीसदी। करेक्ट आंसर हमारा क्या आएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, तेरह दशमलव साठ फीसदी। अगला प्रश्न, छत्तीसगढ़ औद्योगिक क्षेत्र में अनुमानित अनुमानित वृद्धि पर राष्ट्रीय दर से कितने प्रतिशत अधिक है? दो प्रतिशत, तीन प्रतिशत, तीन दशमलव चौंसठ प्रतिशत या फिर चार दशमलव सत्तर प्रतिशत। करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, तीन दशमलव चौंसठ प्रतिशत। आज का हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, गोधन न्याय की आर्थिक क्रांति से छत्तीसगढ़ में कितने गौठानों को स्वीकृति मिल चुकी है? नौ हजार या फिर दस हजार पाँच सौ इक्यानवे, ग्यारह हजार, बारह हजार। इसका आंसर आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे दोस्तों कि इसका सही आंसर क्या आएगा। सेकंड हमारा क्विज है दोस्तों, मुख्यमंत्री भूपेश बघेल बजट पेश करने के लिए गोबर से बने सूटकेस लेकर निकले, इस पर आप क्या, इस पर क्या लिखा हुआ था? सत्यमेव जयते, वंदे मातरम, गो गोमय वस्ते लक्ष्मी, या फिर इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर भी आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे दोस्तों। I hope दोस्तों वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा तो एक लाइक कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। साथ ही साथ बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरी हर नए लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचते रहें।